दूआ पर यूग में महावली हनुमान जी और महारती करण के साथ हुआता महा प्रलैकारी युद्ध। ज्यादातर लोगों को इस महा युद्ध के बारे में शायद पता ना हो। अगर आप बजरंग बली के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को पूरा अवश्य देखेंगे। दोस्तो महावारत में जब कौरवो और पांडवो के बीच युद्ध चल रहा था तब कौरवो के सेनापती अंग राज करण का अरजुन के साथ अंतिम निरनायक युद्ध चल रहा था। अरजुन के सारती स्वेहम भगवान स्रीकिष्ण थे। लेकिन क्या आपको पता है अरजुन की रक्षा कौन कर रहा था। अरजुन के रत पर स्वेहम महावली हनुमान जी धोजा के रूप में विराजवान थे। जब जब अंगराज करण ने अपने महाविनाशकारी श्रीकिष्ण जी और हनुमान जी अगर अरजुन के साथ ना होते तो करण ने अरजुन को कब का परास्त कर दिया होता। असल में अंगराज करण का इन तीनों से ही युद्ध चल रहा था। इसका मतलब है कि अरजुन के साथ साथ उन्हें स्वेहम भगवान स्रीकिष्ण जी और महावली हनुमान जीसे भी उनका युद्ध हो रहा था। टीनों लोकों के स्वामी भगवान स्रीकिष्ण जी और महावली हनुमान जी जिसकी रक्षा कर रहे थे। इससे यह सावित होता है कि काञ और्जुन से बहुत ही जादा शक्तिशाली थे। जन्म से प्राप माता कुंती को कर्ण ने बचन दिया आपके पाच पुत्रों का जीवन में दान में देता हूं लेकिन चार पुत्रों को तो मैं नहीं मारूंगा युद में अर्जुन मरे या कर्ण मरे आपके पाच पुत्र ही जीवत रहेंगे भगवान परशुराम जी ने कर्ण को सभी परक जी को परम किताब भ्रम्यदेव का वर्दान था कि उन्हें किसी वी दिव्यास्तरों से कोई हानी नहीं होगी इसलिए अजय अमर महावली हनुमान जी का आवाहन भगवान स्री किष्णी जी ने अर्जुन की रक्षा के लिए किया था अन्त में भगवान स्री किष्णी जी ने यहाँ भेद बता दिया था तब महावली हनुमान जी को भगवान स्री किष्णी जी ने परकट होने को कहा जब हनुमान जी ने अपनी दोजा अरजुन के रत से निकाली तो उसी समाएं अरजुन के रत में महाविस्पोर्ट हुआ जिस से अरजुन का रत पल भर में नश्ट हो गया था फिर भगवान सिरिकिष्ण जी ने अरजुन से कहा देखो पार्थ करण के महाविनाशक अस्तरों से महावली हनुमान जी ने ही तुमारी रक्षा की हुई थी इस परकार से महावली हनुमान जी की सायता से करण पर अरजुन ने विजय प्राप्त की थी दोस्तो अगर यहाँ वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक करे, कमेंट करे, शेयर करे और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले मिलते हैं आगले नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद